पतियों के लिए डर बना रहता था कि कहीं दूसरी शादी ना कर ले, मेरी कोई कमी ना देख ले, तो कभी आगे ये कदम उठा ले, वो डर से उन्होंने जो है मुक्त किया है।
तो मस्जिद थी वो, तो मस्जिद है भी, आज भी मस्जिद है वो, मस्जिद है आज भी वो, नमाज पढ़ी जा रही थी उसमें, अब नमाज बंद करा दिया आप लोगों ने, फिर अब क्या मतलब रह गया?
हम्म
क्या तलाक भी सही है और हलाला भी सही है, इनको दोनों चीजों को बंद करो बिल्कुल।
हम्म हम्म
ये इस्लाम धर्म में बिल्कुल नहीं आ रही है।
हम्म।
औरतें महफूज रहेंगी, इज्जत बची रहेगी उनकी, और नहीं तो फिर ये तलाक दे देंगे, हलाला करावेंगे।
उत्तराखंड में UCC बिल कल विधानसभा के पटल पर रख दिया गया और पेश भी कर दिया गया है। ऐसे में हमारे साथ यहाँ एक समुदाय के लोग हैं जिनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि UCC बिल उनके लिए कितना कारगर साबित होगा। सबसे पहले मैं, आप महिला हैं, महिलाओं के उत्थान की बात हो रही है UCC के बिल में, आप कैसे देखती हैं?
धन्यवाद। बहुत खुशी का मौका है।
हम्म
कल जो हमारा कानून आया है, हमारे मुख्यमंत्री जी लेके आए, इस चीज़ से हमारी मुस्लिम बहनों में तो बहुत ज़्यादा खुशी है और ये हमारे लिए एक अवसर है जो हमने कभी सोचा भी नहीं था।
हम्म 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 हम्म
कहीं ना कहीं बहनों को पतियों के लिए डर बना रहता था कि कहीं दूसरी शादी ना कर ले, मेरी कोई कमी ना देख ले, तो कभी आगे ये कदम उठा ले, वो डर से उन्होंने जो है मुक्त किया है।
हम्म हम्म
पचास परसेंट बहनों को माँ बाप की जायदाद में, पति की जायदाद में हिस्सा दिया है, तो हमारे लिए तो बहुत खुशी की बात है।
हम्म। अच्छा, एक और मुद्दा आया है कि कल मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश yogi adityanath जी ने कहा कि हमें दो दाम दे दिए दे दीजिए और बाकी के लिए हमें आपके लिए हो जाएंगे, तो आप कैसे मानती हैं, आप कैसे देखती हैं?
मैं ये देखती हूँ कि मेरे जो मौलवी हैं, उलमा हैं, वो कोई ऐसा बीच का एक रास्ता निकालें कि हमारे जो मोदी जी का भी कहना है सबका साथ सबका जो है विकास और सबका विश्वास, हमें पूरा विश्वास है कि हमारे लिए कोई अच्छा रास्ता निकलेगा।
हम्म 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 जी जी।
जी।
आ, आप कैसे देखते हैं दे दो दो धाम के लेकर जो बयान आया?
कुछ चीज़ें ऐसी हैं
हम्म
जो हमारी सरकार है वो तो देख ही रही है, लेकिन जो हमारे धर्म गुरु हैं सभी समुदाय के, कुछ काम हमें उन पर भी छोड़ना चाहिए कि ग्रुप बैठ कर के एक बीच का रास्ता निकालें, जो जिसका हक है वो उसको मिले।
हम्म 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 हम्म
मैं इतना जानता हूँ, अगर मैं मस्जिद में नमाज पढ़ने जाता हूँ तो मेरी मस्जिद है, अगर मैं मस्जिद में नमाज पढ़ने जाता हूँ तो मेरी कहें की मस्जिद।
हम्म हम्म
जो मंदिर में पूजा करने के लिए नहीं जा रहा उसका कहें का मंदिर, जो पूजा करने के लिए जाता है, जो पूजा करते हैं उसका मंदिर,
हम्म हम्म हम्म
आस्था है।
हम्म
रही बात यह कि सारी चीज हमने करके जो हमारे धर्म गुरु हैं उनका दायित्व तो बनता है वो बैठ करके कोई बीच का रास्ता निकालें, जो निकलेगा वो सही निकलेगा, सही होगा।
तो आप आपका सीधे रूप से मानना है कि अभी मस्जिद है वो आपकी मस्जिद है और वो मंदिर नहीं है, क्योंकि वहां मंदिर में पूजा करने नहीं आता।
जो मस्जिद में नमाज पढ़ने जाता है उसकी मस्जिद है, जो नहीं जाता उसकी कोई मस्जिद नहीं है।
अच्छा, हम आपसे ये जानना चाहेंगे।
जो मंदिर में पूजा करने के लिए जाता है उसका मंदिर है, जो पूजा करने नहीं जाता अपने घर बैठा बकवास कर रहा उसका कोई मंदिर नहीं है, किसी की कोई मस्जिद नहीं है।
हम्म।
जो वहां जाता है, जो आस्था है, जो काम करता है, धर्म का काम करता है, मस्जिद भी उसकी और मंदिर भी उसका।
अच्छा, इस्लाम में तो ऐसी जगह पर माना जाता है कि जहां पर विवाद हो उस जगह वो उसकी पूजा पाठ करना बिल्कुल गलत माना है।
विवाद को बैठ करके सुलझाया जा सकता है, आपस में हमारे धर्मगुरु हैं, बुद्धिजीवी हैं, बैठ करके उसको सुलझाया जा सकता है, ऐसी कोई बात नहीं। ये तो इंसान विवाद होते रहते हैं, सुलझते रहते हैं, सब सुलझ जाते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, आप कैसे देखते हैं?
ये हमारे धर्मगुरु करेंगे इस बारे में जो भी कुछ करेंगे, और दोनों धर्म के धर्मगुरु बैठे हैं और वो इस मौजू पे बात करें।
हम्म हम्म आप कैसे देखते हैं, यानी कि किसी के पहले मंदिर तोड़ा गया फिर मस्जिद बना दी गई।
इससे आगे मैं कुछ नहीं बोल लूंगा इस बारे में। वो तो मस्जिद थी, वो तो मस्जिद है भी, आज भी मस्जिद है वो, मस्जिद है आज भी, वो नमाज पढ़ी जा रही थी उसमें, अब नमाज बंद करा दी आप लोगों ने, फिर अब क्या मसला रह गया?
हम्म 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 हम्म
अब तो ये धर्मगुरु बैठेंगे, जो दो, दो, दोनों पक्ष बैठेंगे जब भी बात होगी इसके इसके ऊपर।
और UCC कानून को जैसे कल सबके लिए समान का, नागरिक कानून का उसमें
UCC का तलाक भी सही है और हलाला भी सही है, इनको दोनों चीजों को बंद करो बिल्कुल।
हम्म हम्म
ये इस्लाम धर्म में बिल्कुल नहीं आ रही है।
हम्म
औरतें महफूज रहेंगी, इज्जत बची रहेगी उनकी, और नहीं तो फिर ये तलाक दे देंगे, हलाला करावेंगे, तो ये मामला खत्म ही होना चाहिए बिल्कुल।
हम्म हम्म बिल्कुल खत्म होना चाहिए। आप कैसे देखते हैं UCC को?
जो उत्तराखंड सरकार ने, हमारे मुख्यमंत्री धामी जी ने, मैं सबसे पहले तो उनका शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने UCC कानून पे मेहनत करके इसको बनाया और इसको लागू कराया।
हम्म
लागू कराने में जो मेहनत की, मैं इसका शुक्रिया अदा करता हूं। मैंने जो दो तीन दिन से अखबार के माध्यम से पढ़ा, देखा और जो समझा, उसमें कोई मुस्लिम समाज का कोई नुकसान नहीं है और अभी तक हमें उसमें फायदा ही नजर आया।
हम्म हम्म
यहाँ तक कि जो हमारे बच्चे हैं, जो मुस्लिम बहनें हैं, उनको जायदाद में बराबर का हक और जो बहुविवाह, जो एक गंद था समाज के अंदर, जो कुछ व्यक्ति गंद खिना रखा था, जिन्होंने गंद फैला रखा था, वो गंद खत्म होगा, उनको न्याय मिलेगा, इस चीज से बचेंगे और ये भी फायदा है।
हम्म हम्म हम्म
और कुल मिलाकर के ये कि कोई किसी किस्म का भी हमें अभी तक कोई नुकसान मुस्लिम समाज का नजर नहीं आया, सिवाय फायदा के, फायदा जरूर हुआ।
हम्म ठीक है, UCC के फायदे हैं, लेकिन शादाब भाई आपने भी सुना, पहले जो जमीन जिसकी है उस पे अगर वो इजाज़त मांग रहे हैं, आपसे कह रहे हैं कि दे दिया जाए, आपने उनका वक्तव्य भी सुना, जो मस्जिद उनकी है, जहां वो मस्जिद में जो आराधना करने जाते हैं, जो पूजा करने जाते हैं, मंदिर उसका है। आप कैसे देखते हैं इस पूरे मामले?
सही बोला उन्होंने, लेकिन बात यह है कि इसी झगड़े में कब तक पड़े रहेंगे। आज योगी जी ने, मैंने भाषण को सुना, उन्होंने एक श्री कृष्ण को कोट करते हुए जो वो दुर्योधन से बात करते हैं उसको कि दे दो हमको पांच ग्राम, उस विषय को सामने कोट किया। एक तो स्पष्ट नहीं कहा अभी, लेकिन अगर स्पष्टता से ये बात आती है कि वाकई वो इस पे सिंसियर हैं, वो संत हैं, हमारे बहुत वरिष्ठ नेता हैं, और अगर वो इस बात को सही लाइन पे कहते हैं और तो मुझे लगता है कि एक अच्छी लाइन है और इसके ऊपर अगर मोदी जी की गारंटी भी आ जाए तो सोने पे सुहागा है और देश के अंदर एक बहुत सौहार्दपूर्ण माहौल आ जाएगा। हम कह रहे हैं कि मिलके दोनों मजहब के धर्मगुरुओं को बैठना चाहिए, हम लोग भी बीच का रास्ता तलाशने की लाइन पे आगे बढ़ेंगे, देश एकजुट एक ताकत से खड़ा होगा और निकलेगा ना रास्ता। मैं पूरी तरह से ईमानदारी से इस बात को मानता हूं कि जो उन्होंने कहा वो बहुत सही रास्ता है, उसको खुल के कहने की आवश्यकता है और खुल के इस टॉपिक पे बात करने की आवश्यकता है और मुझे उम्मीद है कि यहीं से रास्ता निकलेगा।
अच्छा, जैसे कि इस्लाम में कहा गया है कि जहां विवाद हो वहां नमाज करना हराम है, आप कैसे देखते हैं? और दूसरा, गारंटी कौन सी चाहिए आपको ऐसी?
देखिए, ये इसमें कोई शक नहीं है कि जहां विवाद होता है, अगर किसी जमीन पे विवाद है तो वहां मस्जिद नहीं बन सकती, और अगर मस्जिद के बाद भी विवाद आ गया तो वहां आपकी नमाज नहीं हो सकती, इसमें कोई शक नहीं है। हम ये मानते हैं कि ये आ, लगातार पुरानी मांगे हैं और इन मांगों की वजह से असली जड़ यही है जो योगी जी ने आज आ, छुआ है। असली पहलू यही है जो नफरतों का कहीं ना कहीं माहौल बना हुआ है, उसके पीछे कारण यही है कि तुम हमारे साथ ऐसा करोगे तो हम तुम्हारे साथ ऐसा करेंगे। मुझे लगता है आज वक्त है कि असली बीमारी समझ में आ गई है, इसका बीच का रास्ता तलाशना चाहिए। और मुझे उम्मीद है कि ये बहुत ईमानदारी के साथ मैं कह रहा हूं कि जो जिसका है वो उसके पास चला जाए। मुसलमानों की तरफ से बहुत बड़ा दिल दिखाने की जरूरत है और मैं इसलिए हम बहुत पॉजिटिव नोट पे इस बात को कह रहे हैं कि अगर ये बात खुल के सामने आती है, क्योंकि अभी तक सिर्फ इशारों में आई है, खुल के बात आती है तो खुल के समर्थन भी होगा और खुल के बात को आगे भी बढ़ाया जाएगा।
ठीक है, अभी आपने देखा कि कुछ लोग मुस्लिम ठेकेदार बनकर कह रहे हैं, लॉलीपॉप कह रहे हैं धामों को, उसे कैसे आप देखते हैं?
देखिए, कुरान के अंदर एक आयत है, लकुम दीनुकुम वलिया दीन। तो मैं आपकी जानकारी के लिए आपके चैनल के माध्यम से बता दूं, जिस तरह की हरकत उन्होंने की है दूसरे धर्म को लेकर के अभद्र टिप्पणी जो की है, सबसे पहले तो उनको पूरे देश से माफी मांगनी चाहिए। और दूसरी बात, हमारा इस्लाम मजहब ये कहता है कि हमारा मजहब हमें मुबारक, जो मैंने कहा ना अभी, लकुम दीनुकुम वलिया दीन, और आपका मजहब आपको मुबारक, तो इसमें कोई जोर जबरदस्ती वाली तो कोई लाइन है ही नहीं।
हाँ।
अगर उन्होंने अभद्र टिप्पणी की है धर्म पे तो उनको बिल्कुल माफी मांगनी, मांगनी चाहिए। और मुझे लगता है कि हमारे जो संत हैं और हमारे जो स्कॉलर हैं, जो मुस्लिम समाज के बड़े स्कॉलर जिनको मानते हैं, उनको भी आगे आना चाहिए, उनको भी इसकी, इसके खिलाफ एक टिप्पणी करनी चाहिए कि इन्होंने विरोध किया है, पूरे देश का माहौल बिगाड़ने का प्रयास किया इन लोगों ने।
अच्छा, अच्छा, दो, दे दो दो धाम कैसे देखते हैं मुख्यमंत्री की पहल को? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने कहा दो धाम दे दो हमें।
देखिए, वो एक बहुत बड़े संत हैं और मैं समझता हूं कि अगर उन्होंने कोई बात कही है तो उस पर हमारे जो मुस्लिम धर्म गुरु हैं, हमारे उलमाए, उलमाए, उलमाए हैं, उनको आपस में बैठ करके विचार करना चाहिए और एक डेलीगेशन उनका हो, एक डेलीगेशन हमारा हो, उस पर बैठ करके पूर्ण विचार करें।
हम्म, हम्म,
अगर उन्हें लगता है कि देश के अंदर एक आपस में भाईचारा कायम होता है इस बात को लेकर के, तो बिल्कुल शॉर्ट आउट करना चाहिए, कोई गुरेज नहीं करना चाहिए उनको।
हम्म, ठीक है। आ, आप कैसे देखते हैं इस पूरे नजरिए को? जैसे मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के कह रहे हैं दो धाम दे दो, बाकी सब आपके हैं।
जी, मेरा मानना ये है कि सरकार चलाने के लिए किसी प्रत्येक व्यक्ति को बहुत सारे बुद्धिजीवियों की ज़रूरत होती है और जब ये सारे मामले निकल के आते हैं, चाहे वो ज्ञानवापी मस्जिद का हो, चाहे वो यूसीसी का हो, तो उसमें सरकार हर एक बुद्धिजीवी की राय लेती है और अपनी राय मशवरा के बाद ही तब ये डिसीजन लिया जाता है कि क्या चीज़ अच्छी है और क्या बुरी है।
हम्म। हम्म।
अगर यूसीसी का कानून लागू हुआ है तो उसमें मैं ये समझता हूँ कि किसी को कोई नुकसान नहीं है। यहाँ तक की बात है कि महिलाओं को तो और ज़्यादा अधिकार मिल गए हैं। जो बात अब से काफ़ी समय पहले मोदी जी ने एक समानता का अधिकार देने की कही थी, वो आज हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री धामी जी ने पूरी कर दी है। रही बात दो धाम की, तो धाम के बारे में तो ज़्यादातर वही लोग जान सकते हैं जो लोग धाम से ताल्लुक़ रखते हैं।
ठीक है, जैसे इस्लाम में ऐसे विवादास्पद जगह पे नमाज हराम मानी जाती है, आप कैसे देखते हैं?
ऐसा नहीं है, विवाद होने का भी कारण होना चाहिए। विवाद या तो मेरा एक ही समुदाय का हो सकता है, एक कम्युनिटी वाइज विवाद हो सकता है।
हम्म।
अगर दो कम्युनिटी का विवाद है तो उसमें विवाद का अंतर भी देखा जा सकता है कि उसका विवाद क्या है।
हम्म।
कम्युनिटी का विवाद यह है कि मैं एक एक दूसरे लॉजिक को तय करता हूँ, दूसरा व्यक्ति दूसरे को करता है। कम्युनिटी वाइज अगर विवाद है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो आपस में सुलझाया जा सकता है। अगर दो कम्युनिटी का विवाद है तब उसके लिए सरकार को आगे आना पड़ेगा और हमें उसके फैसले को मानना पड़ेगा।
कैसे देखते हैं शादाब भाई, लास्ट में आपसे प्रतिक्रिया ले लेते हैं, पूरा आपने सबको सुना, आप कैसे देखते हैं?
देखिए, मैं तो ये कह रहा हूं कि बहुत अच्छा, अगर ये फुल प्रूफ प्लानिंग के साथ आए तो बहुत अच्छा फैसला है। ये सारी मस्जिदें ले लो, सारी मस्जिदों में मुसलमानों को अगर देश में ईमानदारी से इबादत का अधिकार मिलता है और मेरे मुझे अपनी मस्जिदों में पूरे देश के अंदर इबादत करने का अधिकार मिलता है, तो दो मस्जिदों को देने में मुझे लगता है कहीं से कहीं तक कोई दिक्कत नहीं। हमारे हिंदू भाइयों के सेंटिमेंट्स की कदर हो जाएगी, देश एकजुट खड़ा हो जाएगा। तुम सिर्फ भाई कहो जबान से, तो जबान से नहीं होता है, दिल से अपनाना पड़ता है। और मुझे लगता है कि बहुत अच्छा मौका है, लेकिन मैं इस बात को कह रहा हूं कि ये फुल एक प्लानिंग के साथ एक मजबूत एक लाइन पे आए तो फिर मजा आएगा ना बात करने में। फिर हम भी बात करेंगे, अपने उलमाओं से भी बात करेंगे, और मुझे उम्मीद है कि आज वक्त और जरूरत है इस चीज की कि एक बीच का रास्ता निकाला जाए, और मुझे उम्मीद है कि रास्ता जरूर निकलेगा।
तो ये उत्तराखंड में आपने देखा कि कौमी एकता की मिसाल आपने देखने को मिली, कहाँ जहां एक बार यूसीसी का बिल पेश हुआ, जिसके बाद लोगों में खुशी का माहौल है। सभी संप्रदाय के लोगों ने यहाँ ढोल नगाड़ों के साथ खुशी दिखाई और जाहिर भी की। और देखिए आज जो yogi adityanath ने जैसे दो धाम की डिमांड की, उसको भी लेकर सीधे रूप से कहना है कि मिलकर भाईचारे के साथ इसका हल निकलना बेहद ज्यादा जरूरी है। Abhishek Sinha, Times Now Navbharat, Dehradun.